Hello and welcome to Techinfo YT. तो इस वीडियो में हम Instagram post like button create करने वाले हैं रिएक्ट जेएस की मदद से। तो ये कंप्लीट बिगिनर सीरीज है, इसमें हम इवेंट्स के ऊपर और काम करेंगे। तो प्रीवियस वीडियो आपने देखे होंगे ई सिग्नेचर ऐप या फिर रैंडम बीजी कलर, तो इसमें भी हमने स्टेट और इवेंट को हैंडल किया था और इस प्रोजेक्ट में भी हम क्या करेंगे, कंडीशनली जो है स्टेट को मैनेज करेंगे इवेंट्स की मदद से। तो चलिए सबसे पहले क्या करते हैं, एक एप्लीकेशन को क्रिएट कर लेंगे। तो कहीं पर भी आप क्रिएट कर सकते हैं, मैं एच ड्राइव के अंदर क्रिएट कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं इस पाथ को कमांड प्रॉम्प्ट में ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे हम रिएक्ट के एप्लीकेशन को क्रिएट करेंगे, npx create react app और फिर प्रोजेक्ट का नाम। तो इसका नाम मैं रख देता हूँ पोस्ट लाइक और एंटर प्रेस कर देंगे। तो हमारा प्रोजेक्ट जो है क्रिएट होना स्टार्ट हो जाएगा और ये जैसे ही क्रिएट हो जाएगा तो इसको हम विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन कर लेंगे। तो वेट करते हैं इसके फिनिश होने का। और यहाँ पे हमारी एप्लीकेशन क्रिएट हो चुकी है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, cd और फिर एप्लीकेशन का नाम जो कि हमारे केस में है पोस्ट लाइक। तो इस प्रोजेक्ट के अंदर हमको स्विच हो जाना है, एंटर प्रेस करिए CLS और इस प्रोजेक्ट को हम क्या करेंगे, विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन करेंगे। तो उसके लिए आपको लिखना है कोड स्पेस डॉट और एंटर प्रेस कर दीजिए। तो ये project automatically visual studio code में ओपन हो जाएगा। देख सकते हैं आप यहाँ पे ये ओपन हो चुका है। साथ ही में इसको रन कर देंगे तो उसके लिए है npm start की कमांड। तो डिफॉल्ट जो भी आपका ब्राउजर रहेगा तो लोकल होस्ट 3000 पोर्ट पर हमारी रिएक्ट की एप्लीकेशन जो है रन हो जाएंगी। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर लोकल होस्ट 3000 पर हमारी एप्लीकेशन जो है रन हो रही है। फर्स्ट टाइम में लोड लेती है, सेकंड टाइम में जो है ये फास्ट रिफ्रेश होती है, यानी कि जब भी आप चेंजेस करेंगे, सेव करेंगे, ऑटोमेटिकली चेंजेस डिटेक्ट होंगे और वो यहाँ पर रिफ्लेक्ट होंगे। तो डिफॉल्ट लेआउट कुछ इस तरीके से है। हम क्या करेंगे, पहले डिफॉल्ट लेआउट को जो है रिमूव कर देंगे। तो आपको जाना है सोर्स में, सोर्स के अंदर हमारे पास app.css सारा कोड रिमूव कर देंगे, सेव। इसी तरीके से index.css में जितना भी कोड है उसको भी रिमूव कर लेंगे, सेव। app.js में से हेडर सेक्शन पूरा रिमूव कर लेंगे और यहाँ पर एक h1 post like app और यहाँ से क्लास नेम भी आप रिमूव कर लें। और इसके बदले हम क्या करेंगे, ये जो डिव है ना उसके बदले रिएक्ट फ्रेगमेंट का सिंटैक्टिकल शुगर फॉर्म ले लेंगे और इसके अंदर एक डिव ले लेंगे मेन कंटेनर के नाम से, मेन कंटेनर, और इसके अंदर इस पोस्ट को जो है ऐड कर देंगे। और यहाँ से app.css और लोगो की फाइल को भी रिमूव कर लेंगे, सेव कर लेते हैं इसको और एक बार चेक कर लेते हैं आउटपुट कैसा दिख रहा है। तो कुछ इस तरीके से हमको आउटपुट देखने मिलेगा। अभी भी हमारे पास व्हाइट स्पेस है, यानी कि टॉप से जो है हमको मार्जिन मिल रहा है, पैडिंग मिल रहा है। तो इसको हमको क्या करना है, रीसेट करना है। तो सीएसएस को पहले रीसेट कर देंगे, यूनिवर्सल सेलेक्टर का इस्तेमाल करें, मार्जिन जीरो कर दें। इसी तरीके से पैडिंग को भी आप जीरो कर लें और बॉक्स साइजिंग को जो है ना आप बॉर्डर बॉक्स कर लें। सेव कर लेते हैं इसको। अब चेक करेंगे तो देखिए डिफॉल्ट जो भी यहाँ पर सीएसएस है ना वो रिमूव हो जाएंगी। इसके साथ में हम क्या करेंगे, यहाँ पर बूटस्ट्रैप को भी ऐड कर देंगे। सो इसके लिए आपको जाना है गेट बूटस्ट्रैप, फर्स्ट लिंक आपको मिल जाएंगी। यहीं से हम क्या करेंगे, इसको जो है यूज कर लेंगे। सो डॉक्स पर क्लिक करिए और नीचे स्क्रॉल करें, यहीं पर आपको जो है इसका सीडीएन लिंक भी मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर लिंक जो है ना बूटस्ट्रैप का, इसको आप कॉपी कर लें और पब्लिक फोल्डर के अंदर आइए। इसके अंदर हमारे पास है index.html की फाइल और इसके अंदर हम क्या करेंगे, इसको पेस्ट कर देंगे। इस कमेंट को मैं रिमूव कर लेता हूँ और इसको यहाँ पर पेस्ट, सेव। तो ये लिंक हमने अभी ऐड कर दिया। इसी तरीके से आप जो है एप्लीकेशन का टाइटल भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ post like app, save. Check कर लेते हैं एक बार, ये रही हमारी एप्लीकेशन। तो देखिए इसका फॉन्ट जो है चेंज हो चुका है और हमारे पास टाइटल भी आ चुका है पोस्ट लाइक ऐप। और एक बार चेक कर लेंगे हम इसको, हमारे पास जो एच वन है इसको हम जो क्लास दे देंगे, क्लास नेम, और इसको कर देंगे टेक्स्ट इन्फो, सेव। तो देखिए यहाँ पर इसका कलर जो है चेंज हो चुका है। अब मेन कंटेनर को मैं टारगेट कर लेता हूँ और सब कुछ जो है सेंटर अलाइन कर दूंगा। तो इस मेन कंटेनर को टारगेट करेंगे index dot C S S में डॉट मेन कंटेनर, इसको कर देंगे display flex, align items center, justify content center, height भी इसमें ऐड कर देंगे हंड्रेड परसेंट व्यू पोर्ट हाइट। और इसी तरीके से हमको क्या करना है, यहाँ पे फ्लेक्स डायरेक्शन जो है ना उसको भी चेंज कर देना और उसको कर देना है कॉलम। सेव कर लेते हैं इसको और एक बार टेस्ट कर लेंगे। तो देखिए सब कुछ सेंटर अलाइन हो चुका है। इसके बाद में हम जो है बूटस्ट्रैप का जो है कार्ड यूज करेंगे। तो यहाँ पे आप सर्च करें डॉक्यूमेंट में कार्ड, तो कार्ड कुछ इस तरीके से काम करता है, आप इसका यूज कर सकते हैं। इसकी जो क्लासेस है उसको आप एज इट इज कॉपी कर सकते हैं या फिर मैं जो लिख रहा हूँ आप मेरा कोड भी कॉपी कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है ना एक कार्ड ऐड कर देंगे और एक एच सिक्स मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ या फिर एच फोर, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, कितने लाइक्स हुए हैं ना वो बताएंगे। यहाँ पे मैं टेक्स्ट लिख लेता हूँ, लाइक्स काउंट, इनिशियली इसको जीरो कर देंगे और इसके बाद में कार्ड की क्लास ऐड कर देंगे और इसमें इसकी विड्थ भी हम ऐड कर सकते हैं। तो स्टाइल की मदद से आप क्या कर सकते हैं, इसकी विड्थ जो है असाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लिखेंगे विड्थ और इसको कर देंगे एटीन रैम और इसके अंदर एक और क्लास हम ऐड कर देंगे कार्ड हेडर की। और इस कार्ड हेडर के अंदर हमको क्या करना है, सबसे पहले तो यहाँ पे एक यूजर का आइकन रहेगा, यूजर आइकॉन, और उसके बाद में यूजर नेम। उसके बाद में हमारे पास रहती है कार्ड बॉडी, तो यहाँ पे आपको लिखना है कार्ड बॉडी, और कार्ड बॉडी में हमारे पास रहेंगी इमेज। इमेज जो है अभी फिलहाल एम्प्टी रहने देते हैं और इसको कर देते हैं हमारे पास पोस्ट इमेज, क्योंकि पोस्ट से रिलेटेड इमेज रहेंगी। उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर फुटर का यूज कर लेंगे। तो अगेन एक क्लास आपको ऐड कर देना है कार्ड फुटर, और इस फुटर के अंदर भी हम क्या करेंगे, लाइक का बटन, कमेंट का बटन और शेयर का बटन जो है ऐड कर देंगे। सेव कर लेते हैं इसको और एक बार देखते हैं कैसा दिख रहा है। चलते हैं एप्लीकेशन पर और कुछ इस तरीके से हमको देखने मिल रहा है कार्ड हेडर, इसी तरीके से इमेज और फिर यहाँ पर लाइक कमेंट शेयर का टेक्स्ट अभी दिख रहा है। हमको इसको आइकॉन से जो है रिप्लेस करना है और यहाँ पर आर मिसिंग है, देखिए कार्ड फुटर में कार्ड फुटर रहेगा ये। चलते हैं वापस, तो देखिए कुछ इस तरीके से पोस्ट हमारा दिखाई देगा। अभी फिलहाल कुछ भी नहीं है इसमें, तो कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। मैं इमेज ऐड कर देता हूँ। तो इमेज के लिए हम क्या करेंगे, अनस्प्लैश का यूज कर लेंगे। अनस्प्लैश क्या है, ये एक वेबसाइट है जहां पर आप जो है फ्री इमेजेस का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर अगर आपको परचेस करना है तो आप परचेस भी कर सकते हैं। तो इस पर आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा अगर आप यहाँ से यूज़ करेंगे। तो मेक श्योर आप जो है इसको क्रेडिट भी दे दें और यहाँ से हम कोई भी पोस्ट से रिलेटेड सर्च कर लेंगे। तो ये वाली इमेज हम क्या कर लेंगे, कॉपी कर लेंगे। इसको क्या करेंगे, हम जो है डायरेक्टली इसका यूआरएल यूज़ कर लेंगे। तो open image in new tab, यहाँ पर यूआरएल मिलता है, इसको कॉपी कर लेंगे और इसको एक वेरिएबल में स्टोर कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे हम एक वेरिएबल बना देते हैं const image URL equal to string के अंदर इसको पेस्ट कर लें, सेव, और ये ऊपर रहेगा, रिटर्न के अंदर नहीं रहेगा। तो इसको आप क्या करें, यहाँ से कट करके ऊपर पेस्ट कर लें। अब इस इमेज यूआरएल को हम क्या करेंगे, यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। इमेज में देखिए यहाँ पर एसआरसी, तो इसके अंदर करली ब्रेसेस और इसके अंदर इसको पास करा देंगे इमेज यूआरएल। सेव कर लेते हैं और एक बार देखते हैं कैसा दिख रहा है। ये रही हमारी एप्लीकेशन। तो इसका हाइट और विड्थ काफी बड़ा है तो इसको हम चेंज कर लेंगे। विड्थ तो ठीक है, इसकी हाइट जो हम एडजस्ट कर लेंगे। यहाँ पे मैं हाइट ऐड कर देता हूँ, हाइट, और हाइट हम कर देंगे 300 पिक्सल, ठीक रहेगा। सेव कर लेते हैं एक बार। तो देखिए कुछ इस तरीके से आ रहा है और विड्थ जो है ना उसको भी थोड़ा सा बड़ा कर देंगे। विड्थ को कर देंगे हम 100% करके देख लेते हैं एक बार कैसा दिख रहा है। तो 100% में कुछ इस तरीके से आ रहा है और ये बॉडी के अंदर है, इसीलिए जो हमको पैडिंग देखने मिल रही है। अगर हम इसमें से बॉडी रिमूव कर लेंगे, देखिए card body H two H आएगा। सेव कर लेते हैं इसको और एक बार देख लेंगे। तो देखिए तो ये बराबर जो है चिपक कर आ रहा है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर यूजर का आइकॉन और फिर यूजर नेम और उसके बाद में यहाँ पर लाइक बटन, कमेंट बटन और शेयर बटन जो है शो कराना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, रिएक्ट आइकॉन का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप गूगल पे सर्च करिए रिएक्ट आइकॉन्स। तो एक पैकेज है, इसमें क्या है हमारे को बहुत सारे जो है आइकन्स मिल जाते हैं। देखिए यहाँ पर स्क्रॉल कर रहा हूँ तो ये सारी लाइब्रेरीज है अलग से, लेकिन अगर आप रिएक्ट आइकन को जो है इंस्टॉल करेंगे तो ये सभी आइकन्स को आप यूज कर सकते हैं। तो बहुत सारे आइकन्स है और इसको कैसे यूज करना है सिंपल, तो आपको पहले शुरू ये कमांड को एग्जीक्यूट करना है npm install react icon। तो इसको हम क्या करेंगे, इंटीग्रेटेड टर्मिनल का यूज कर लेंगे और यहाँ से न्यू टर्मिनल, मेक श्योर आप प्रोजेक्ट के अंदर हो। देखिए हमारे प्रोजेक्ट का नाम है पोस्ट लाइक और इसको पेस्ट कर देंगे npm install react icons और एंटर प्रेस कर देंगे। तो ये डिपेंडेंसी आपके प्रोजेक्ट में इंस्टॉल हो जाएंगी और आप इसको चेक कर सकते हैं पैकेज जेसन की फाइल में। पहले वेट करते हैं इसके फिनिश होने का। तो यहाँ पे ये डिपेंडेंसी जो है डाउनलोड हो चुकी है, आप इसको पैकेज जेसन की फाइल में चेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैं बता देता हूँ, इसको क्लोज कर देंगे और यहाँ पे देखिए रिएक्ट आइकॉन्स आपको नजर आएगा। ये रहा रिएक्ट आइकॉन्स, चेक कर सकते हैं। ये सारी डिपेंडेंसीज है, डिपेंडेंसीज का ऑब्जेक्ट है, इसके अंदर प्रोजेक्ट से रिलेटेड डिपेंडेंसीज होती है। तो इसमें हमारे पास रिएक्ट आइकॉन्स जो है ऐड हो चुका है। अब इसका हम यूज कर सकते हैं। कैसे यूज करेंगे, बहुत सिंपल है। पहले ये फाइल्स को मैं क्लोज कर देता हूँ। हमको क्या करना है, सबसे पहले जो आइकन को इंपोर्ट करना पड़ता है, तो हम पहले सर्च कर लेंगे आइकन कौन सा है। तो फर्स्ट वाला यूजर के लिए है, तो यूजर सर्च कर लेते हैं। तो यूजर से रिलेटेड सारे आइकन यहाँ पर शो करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला ठीक रहेगा I think, B I user circle, तो इसका हमको यूज करना है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले इस आइकन को इंपोर्ट करना पड़ेगा। टॉप पे हम क्या करेंगे, इसको इंपोर्ट कर देंगे, इंपोर्ट करली ब्रेसेस और फिर आइकन का ना B I user circle from React icons slash. अब ये जो बी आई है यानी कि आइकन जहाँ से स्टार्ट हो रहा है ना, तो ये इसका पैकेज है, तो आपको यहाँ पर उसको ऐड करना है बी आई। उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसका यूज कर लेंगे। देखिए यूजर आइकन लिखा था ना, इसके बदले मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसको जो है कस्टम एचटीएमएल एलिमेंट की तरह जो है टारगेट करूंगा। सेल्फ क्लोजिंग टैग सेव कर लेते हैं इसको, देखते हैं कैसा दिख रहा है। ये रहा हमारे एप्लीकेशन और इसको रिफ्रेश कर लेंगे तो देखिए हमारे पास बराबर से आ रहा है आइकन और इसका साइज भी आप चेंज कर सकते हैं। तो ये है यूजर नेम, यानी इसका पोस्ट है, ये यूजर नेम है। अब नीचे हम क्या करेंगे, हार्ट का आइकन, फिर कमेंट का और फिर शेयर का आइकन हमको इसी तरीके से फाइंड करना है। यहीं से हम क्या करेंगे, हार्ट को ऐड कर देंगे, हार्ट। अब हार्ट में देखिए दो है, अगर ये लाइक रहेगा तो हमको क्या करना है, इसको फिल करना है और इनिशियली क्या रहेगा, ये ऐसा कुछ इस तरीके से रहेगा आउटलाइन के जैसा। तो इसी का हम यूज कर लेंगे। देखिए ए आई आउटलाइन हार्ट, इसको कॉपी कर लेंगे, टॉप पे इंपोर्ट करना है, इसी को कॉपी पेस्ट कर लेते हैं और फिर आइकन को यहाँ पर पेस्ट कर लेंगे। और अब लाइब्रेरी है ए आई की और यहाँ पर लाइक के बदले सेल्फ क्लोजिंग टैग में इसको ऐड कर देंगे। सेव, चेक करते हैं इसको एक बार। तो देखिए यहाँ पर लाइक का बटन कुछ इस तरीके से आ रहा है। फिर हम क्या करेंगे, कमेंट को भी ऐड कर देंगे या फिर इसका साइज जो है ना चेंज कर देंगे। तो यहाँ पर साइज और इसको कर देंगे हम 36। चेक कर लेते हैं 36 कितना शो करता है यहाँ पर। तो देखिए 36 पे कुछ इस तरीके से आ रहा है और ठीक ठाक है। इसके बाद में कमेंट का चाहिए और फिल वाला भी चाहिए ना, तो फिल वाले को हम क्या करेंगे, कंडीशनली जो है शो करा देंगे। कैसे कराएंगे, उसके लिए एक वेरिएबल हम क्रिएट कर लेंगे, let like equal to true. अगर लाइक ट्रू है तो क्या करो, फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको शो करा देंगे। इनिशियली क्या करा रहे हैं हम, यहाँ पर आउटलाइन वाला शो करा रहे हैं। अब हम क्या कराएंगे, फिल वाला जो है शो करा देंगे। सो फिल वाला भी आप कॉपी कर लें और यहाँ पर हम क्या करेंगे, मैं कमेंट शेयर को रिमूव कर लेता हूँ थोड़ी देर के लिए और यहाँ पर टर्नरी का इस्तेमाल कर लेंगे। अगर लाइक है तब क्या करो, यहाँ पर अभी जो हमने आइकन कॉपी किया है ना उसको पेस्ट कर देंगे। Paste, self closing tag, size इसका भी हम रखेंगे सेम 36 और इसमें क्लास नेम ऐड कर देंगे, यानी इसको रेड करना है हमको, इसीलिए हम क्लास नेम ऐड कर देंगे और इसको कर देंगे बीजी डेंजर और एल्स कंडीशन हम ऐड कर देंगे। एल्स में आउटलाइन वाला आइकन जो है हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। तो इसको कट करके यहाँ पर पेस्ट कर लें, सेव। और इस आइकन को अभी हमको इंपोर्ट करना है, कॉपी कर लेंगे इसको, कॉपी और टॉप पे इंपोर्ट कर देंगे। सेम पैकेज में से, इसीलिए इसके बाजू हम इसको ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर सेमी कॉलन होता है, सेव। चलते हैं वापस एप्लीकेशन पर और इसको रिफ्रेश कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर लाइक का कुछ इस तरीके से आ रहा है और इसका बैकग्राउंड आ रहा है ना, तो मैं क्या करता हूँ, उसका जो फोर कलर है उसको कर देता हूँ। तो फोर कलर के लिए हम क्या करेंगे, टेक्स्ट की प्रॉपर्टी यूज कर लेंगे। जैसे कि हमने यहाँ पे क्या किया है, बीजी किया है ना, तो उसके बदले टेक्स्ट डेंजर कर देंगे, टेक्स्ट डेंजर, सेव।
तो ये कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। देखिए तो ये कंडीशनली हो रहा है। अगर यहाँ पर मैं फॉल्स कर दूं इसकी वैल्यू को, लाइक की वैल्यू को अगर मैं फॉल्स कर दूंगा, इनिशियली तो फॉल्स रहेगा, जैसे इवेंट की मदद से हम क्या करेंगे इसको जो है ट्रू कराएंगे। चलते हैं वापस, तो देखिए कुछ इस तरीके से शो करेगा। अब मैं कमेंट का आइकन भी ऐड कर देता हूँ। कमेंट पे अभी हम काम नहीं करेंगे, सिर्फ हम ऐड करके छोड़ देंगे। कमेंट, कमेंट के लिए ये ठीक है, बी आई कमेंट डिटेल या फिर बी आई कमेंट, ये सादा वाला भी ठीक है, इसको कॉपी कर लेंगे। और बी आई है तो बी आई ऑलरेडी हमारे पास यूज़ किया हुआ है, देखिए यहाँ पर इसको इंपोर्ट कर देंगे। और फिर इस टर्नरी के बाद में थोड़ा सा स्पेस दे देता हूँ मैं, N B S P non breaking space, और इसके बाद में इसको पेस्ट कर देंगे, सेल्फ क्लोजिंग टैग, साइज इसमें भी सेम 36 का कर देंगे। सेव, चेक कर लेते हैं एक बार। चलते हैं एप्लीकेशन पर और यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से कमेंट का ऑप्शन आ रहा है। और शेयर के लिए भी कर सकते हैं, आपके ऊपर है। शेयर के लिए आई थिंक शेयर के लिए ये वाला ठीक है, ए आई शेयर, या फिर ये भी ठीक है, या बी आई में से कॉपी कर लेते हैं, ये वाला बी आई शेयर कॉपी, इसको भी इंपोर्ट कर देंगे, ये बी आई में से है तो इसके बाद में कॉमा लगा के ऐड कर देंगे। और फिर यहाँ पर अगेन मैं क्या करता हूँ, एन बी एस पी का यूज़ कर लेता हूँ। आप चाहे तो क्लास की मदद से भी जो है मार्जिन दे सकते हैं, ज़्यादा मार्जिन नहीं देना, इसीलिए मैं जो है एन बी एस पी का यूज़ कर रहा हूँ। पेस्ट कर देंगे, साइज इसमें भी ऐड कर देंगे 36, self closing tag, save, check कर लेते हैं एक बार। तो देखिए यहाँ पर लाइक, कमेंट और शेयर का ऑप्शन बराबर से शो कर रहा है। आप आइकन अपने हिसाब से भी चेंज कर सकते हैं, मेक श्योर इस पर आप थोड़ा सा चेंजेस करते रहें। और 36 के बदले मैं क्या करता हूँ, सबको जो है ना 30 कर देता हूँ, इसको भी 30, सभी को हम 30 कर देंगे। सेव। तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये दिखाई देगा। अब हमको क्या करना है, इस लाइक बटन पे काम करना है, यानी कि इस पर क्लिक हो तब जो है यहाँ पर ये रेड में शो हो। तो ये फंक्शनैलिटी अभी हमको चाहिए, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इवेंट्स पर काम करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर स्टेट को क्रिएट कर लेंगे। तो टॉप पे हम क्या करेंगे, रिएक्ट को इंपोर्ट कर देंगे, इंपोर्ट रिएक्ट फ्रॉम रिएक्ट, और उसके बाद में यहाँ पर यूज स्टेट हुक को ऐड कर देंगे। और जो हम पहले यहाँ पर लाइक का वेरिएबल बनाए थे इसको कट कर देंगे और इसके बदले इसको स्टेट के अंदर मैनेज करेंगे। सो कॉन्स्ट और फिर एरे, एरे के अंदर लाइक यानी गेटर और सेटर फंक्शन, फिर उसके बाद में set like equal to use state और इनिशियली कर देंगे इसको फॉल्स। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर फंक्शन क्रिएट करेंगे हैंडल करने के लिए लाइक्स को। तो यहाँ पे आपको लिखना है कॉन्स्ट, फिर उसके बाद में हैंडल लाइक्स, जो भी आपको फंक्शन का नाम देना है तो आप दे सकते हैं। तो यहाँ पर हम कंडीशनली जो है लाइक और अनलाइक की फंक्शनैलिटी को ऐड कर देंगे। सबसे पहले चेक करेंगे इफ नॉट लाइक, अगर लाइक नहीं है तब क्या करो, यहाँ पे सेट कर दो लाइक को ट्रू। तो ट्रू होगा मतलब क्या होगा, ये लाइक हो जाएगा। एल्स क्या है, एल्स पार्ट भी हम ऐड कर देंगे। अगर ये ऑलरेडी लाइक है तो इसको डिसलाइक कर दो। तो यहाँ पे आपको लिखना है सेट लाइक और इसको कर देंगे हम वापस से फॉल्स। अब इस हैंडल लाइक्स को आपको क्या करना है, आइकन के ऊपर ऐड कर देना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके ऑन क्लिक पे ऑन क्लिक इस फंक्शन को यहाँ पर ऐड कर देंगे। सेम इसी तरीके से हम क्या करेंगे, इसको आउटलाइन वाले पे भी ऐड कर देंगे।
और यहाँ पर देखिए हम क्या करेंगे, स्टाइल भी ऐड कर देंगे ताकि कर्सर पॉइंटर शो हो। सो यहाँ पे आपको स्टाइल टैग ऐड कर देना है और इसमें जो कर्सर है ना उसको हम कर देंगे पॉइंटर। सेम इसी को कॉपी कर लेता हूँ मैं और आउटलाइन वाले में भी पेस्ट कर देंगे सेव। तो ये कुछ इस तरीके से मल्टी लाइन में दिखेगा। चलते हैं वापस एप्लीकेशन पर और यहाँ पर देखिए हमारे पास हवर के ऊपर जो है कर्सर जो है पॉइंटर आ रहा है। इस पर क्लिक करूंगा तो देखिए यहाँ पर ये चेंज हो चुका है, यानी कि ये लाइक हो चुका है। इस पर वापस क्लिक करूंगा तो ये अनलाइक हो चुका है। इसी तरीके से हमको काउंट को भी मैनेज करना है ना, यहाँ पे हमारे पास काउंट है तो उसके लिए भी एक स्टेट हम क्रिएट कर लेंगे टॉप पे, const count set count equal to use state, initially कर देंगे इसको जीरो और जो एच वन है जहां पर हम इसको शो करा रहे हैं ना उसको डायनेमिकली जो है चेंज करा देंगे। सो यहाँ पे आपको इसको कट करना है और हम क्या करेंगे डायरेक्टली जो है यहाँ पर काउंट को शो करा देंगे। काउंट सेव कर लेंगे तो इनिशियली अब जीरो शो करेंगे, लेकिन ये स्टेट की मदद से आ रहा है। जैसे कि मैं आपको चेंज करके बता देता हूँ, अगर मैं स्टेट में जो है वन कर देता हूँ सेव, और यहाँ पर चेक करेंगे तो देखिए काउंट वन बताएगा। सो ज़्यादा इस पर अभी हमको काम नहीं करना, इसके ऊपर एडवांस एक और प्रोजेक्ट हम देखेंगे। अब इसको सेट कैसे करेंगे, सिंपल है। अगर इफ लाइक है तो क्या कर दो, यहाँ पर सेट कर दो काउंट को वन से, या फिर हम क्या कर सकते हैं इसमें जो काउंट है ना उससे जो इंक्रीमेंट करा सकते हैं, सेम चीज़ है। और इसमें क्या करेंगे हम यहाँ पर भी सेट कर देंगे सेट काउंट को काउंट माइनस वन। सेव कर लेते हैं इसको, चेक कर लेंगे। चलते हैं एप्लीकेशन पर और यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर वन हो रहा है और वापस करूंगा तो ये जीरो हो रहा है, क्योंकि अभी फिलहाल हमारे पास कोई भी डेटाबेस नहीं है और बैकएंड से कनेक्ट नहीं है, तो सिर्फ एक यूजर है, इसीलिए यहाँ पर सिंगल लाइक है। मल्टीपल यूजर रहेंगे तो फिर मल्टीपल लाइक्स भी हम यहाँ पर शो करा सकते हैं। और हाँ, यहाँ पर डबल क्लिक पे भी हम काम कर लेंगे, यानी इमेज के ऊपर अगर डबल क्लिक हो तब भी जो है यहाँ पर लाइक की फंक्शनैलिटी हो। तो बहुत सिंपल है, आपको क्या करना है, इमेज के डबल क्लिक इवेंट पे जो है ना इस फंक्शन को कॉल कर देना है जो अभी हमने इन आइकन्स के ऊपर ऐड किया है हैंडल लाइक्स को। तो क्या करेंगे हम इमेज के ऊपर काम करेंगे, यहाँ पे आपको लिखना है ऑन डबल क्लिक और इसके ऊपर ऐड कर देंगे हैंडल लाइक्स को। सेव कर लेंगे इसको। चलते हैं वापस एप्लीकेशन पर और मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ तो देखिए ये लाइक हो चुका है। डबल क्लिक करूंगा ये अनलाइक हो चुका है। तो सक्सेसफुली हमने पोस्ट लाइक एप्लीकेशन को जो है क्रिएट कर लिया है। आई होप आपको स्टेट और इवेंट्स की फंक्शनैलिटी जो है समझ में आ गई होगी। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट प्रोजेक्ट में।